4 देखते हैं, हम लोग integral निकालते हैं, sin का power 5x, cos x dx, अब इसमें put करते हैं sin x को t, put sin x equal to 20, और इसे differentiate करते हैं with respect to s, तो हो जागा यहाँ पर cos x dx equal to यहाँ dt, तो देखो तो काम बन जागा यहाँ यहाँ पर, यह हो जागा t का power 5 में यहाँ dt, तो क्या आजागा, t का power 6 और y में 6 plus t, यहीं आजाएगा sin का power 6 x और y में 6 plus t, यह आपका answer हो जागा, चलिए question number